नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। ये देखा गया है कि कम कृषि क्षेत्र में कम उत्पादकता और कम आय के पीछे मुख्य कारण यह है कि औसत भारतीय किसान अपने खेतों में सही मशीनों या उपकरणों का उपयोग नहीं कर पाते हैं। भारत में व्यापक कृषि machinery उत्पादक हैं। यहां तक कि अधिकांश किसान कृषि उपकरणों का उपयोग नहीं कर रहे हैं तथा कुछ किसान बिना ट्रैक्टर के भी खेती कर रहे हैं। इसीलिए खेत सही तरीके से तैयार नहीं हो पाते और फसल की उत्पादन क्षमता कम हो जाती है। देश में दिन प्रतिदिन तकनीकों का विकास हो रहा है और हमने नई तकनीकी उत्पादों का उपयोग कर कृषि क्षेत्र को विकसित किया है जो हमारी सहजता के लिए खोजे जाते हैं। हमें वर्तमान समय के साथ बने रहने और उनका पूरा उपयोग करने के लिए नई तकनीक के साथ तालमेल रखना होगा। हमेशा से कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था का महत्वपूर्ण सेक्टर रहा है और देश में कृषि प्रथाओं का समृद्ध इतिहास है। हालांकि बढ़ती आबादी के साथ कृषि क्षेत्र में उत्पादकता एवं क्षमता बढ़ाने के लिए आधुनिक टेक्नोलॉजी को अपनाना बहुत जरूरी हो गया है। हाल ही के वर्षों में एग्रीटेक स्टार्टअप्स द्वारा पेश किए गए आधुनिक समाधानों के चलते भारतीय कृषि में बड़े बदलाव आए हैं, जो पारंपरिक तरीकों के दायरे से बढ़कर कृषि को अधिक प्रभावी बना रहे हैं। दोस्तों, वैज्ञानिक बताते हैं कि मानवों ने आज से करीब बारह हजार वर्षों पहले ही खेती करना सीख लिया था, लेकिन एक लंबे समय तक मानव अपनी ताकत से या बैल जैसे पशुओं की ताकत की मदद से ही खेती करता रहा। लेकिन जब से विज्ञान का वक्त शुरू हुआ है, तब से हमने ऐसी आधुनिक कृषि मशीनें भी बनाई हैं जिनसे खेती काफी आसान हो गई है। तो चलिए आज के वीडियो में कुछ ऐसी ही अनोखी कृषि मशीनों के बारे में जानते हैं जो घंटों में होने वाले काम को मिनट तो छोड़िए सेकंड में निपटा देती है। इसी तरह की और रहस्यमयी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल True History को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया में आपका स्वागत है दोस्तों। आज हम आपको एडवांस क्रांतिकारी मशीन बताएंगे जिन्हें देखने के बाद आपकी नॉलेज बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। दोस्तों, ये वीडियो हमने बड़ी मेहनत से बनाई है, इसीलिए हमारी वीडियो को एक छोटा सा लाइक करके हमारी मेहनत का फल दे दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको खेती में इस्तेमाल होने वाली छोटी से बड़ी ऐसे ऐसे एडवांस मशीनों के बारे में बताएंगे जिन्हें देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बोस लीड मकई हार्वेस्टर। दोस्तों, खेतों से भुट्टे को तोड़ना बड़ा ही आफत भरा काम होता है, क्योंकि इसे एक-एक करके तोड़ना पड़ता है। हालांकि इसके लिए भी कई मशीनें बनाई जा चुकी हैं, मगर वे धीमी गति से इस काम को करते हैं और उससे कई भुट्टे भी बर्बाद हो जाया करते हैं। तो उसी के विपरीत यह मशीन खेतों से एक भुट्टा को बर्बाद किए बगैर ही काफी तेज गति से भुट्टे को तोड़कर एक कंटेनर में स्टोर करते जाती है।
इस मशीन को चलाने के लिए केवल और केवल एक ही व्यक्ति की जरूरत पड़ती है। साथ ही यह मशीन काफी छोटी भी होती है, जिस कारण इसे बड़े ही आसानी से किसी भी इलाकों से गुजारा जा सकता है और काफी तेज गति से इससे काम लिया जा सकता है। खेतों से भुट्टे को तोड़ना बड़ा ही आफत भरा काम होता है, क्योंकि इसे एक एक करके तोड़ना पड़ता है। एनआर सिक्स और वन, यह मशीन सड़कों से बर्फ को हटाने का काम करती है। अक्सर बर्फीले इलाकों में जब बहुत ज्यादा बर्फ पड़ती है, तब वहां की सड़कों पर काफी मात्रा में बर्फ जमा हो जाती है, जिससे आने जाने का रास्ता पूरी तरह से ब्लॉक हो जाता है। तो इन्हीं बर्फ को सड़क से हटाने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है इस मशीन को, जो बड़े ही आसानी से सड़क पर पड़ी बर्फ को उठाकर कुछ दूर फेंकते जाती है। इस मशीन के आगे एक घुमावदार ब्लेड लगा होता है, जो कठोर से कठोर बर्फ को भी तोड़कर चुटकियों में रास्ता को क्लीन कर देती है। अक्सर बर्फीले इलाकों में जब बहुत ज्यादा बर्फ पड़ती है, मेरी पीठ हो जेके यह मशीन खेतों में बने नालियों की सफाई करने का काम करती है, क्योंकि अक्सर खेतों की मिट्टी बरसात वगैरह के कारण बहकर नालियों में चली जाती है, जिससे धीरे धीरे नाली की गहराई भी कम होने लगती है और नाली जाम हो जाती है। लेकिन वहीं पर यह पावरफुल मशीन नालियों में जमे पानी और मिट्टी को खींचकर खेतों में दोनों तरफ फेंकते जाती है, जिससे नाली तो साफ हो ही जाता है, साथ ही साथ उपजाऊ मिट्टी भी खेतों में वापस आ जाती है। मेरी पीठ ओझे के यह मशीन खेतों में बने नालियों की सफाई करने का काम करती है। कैंपर मशीन। दोस्तों, इस मशीन की काम को देखकर आप पूरी तरह से चौंकने वाले हैं। दरअसल इस मशीन का इस्तेमाल खेतों में खरे भुट्टे के पौधे को बारीक रूप में काटने के लिए किया जाता है। सबसे पहले तो किसानों द्वारा भुट्टे के पौधों से भुट्टे को तोड़ लिया जाता है। उसके बाद खेतों में यह पौधे शेष रह जाते हैं और ऐसे में यदि इसे हाथों से काटा जाए तो यह आप खुद ही सोच सकते हैं कि इसमें कितना ज्यादा समय लगने वाला है, मगर इस मशीन के इस्तेमाल से यह काम मानो चुटकियों में निपट जाता है। इस मशीन के आगे एक लंबा कट्टर लगा होता है जो काफी तेजी से पौधे को काटकर अपने अंदर लेते जाती है और फिर उसे महीन टुकड़ों में काट करके अपने साथ चल रहे ट्रकों में लोड करते जाती है। दोस्तों, यह मशीन बिना रुके लगातार काम कर सकती है, जिससे हमेशा इसके साथ कई गाड़ियां कतार में लगकर चलती रहती हैं, ताकि कभी भी इस मशीन को रुकने की जरूरत ना पड़े। इस मशीन की काम को देखकर आप पूरी तरह से चौंकने वाले हैं। दरअसल इस मशीन का इस्तेमाल खेतों में खरे भुट्टे के पौधे को बारीक रूप में काटने के लिए किया जाता है। फैक्टम ब्रेकर यह है दुनिया की सबसे पावरफुल मशीन, जो पलक झपकते ही कठोर से कठोर चट्टान को चकनाचूर कर देती है। इस मशीन के आगे एक बेहद ही शक्तिशाली हाइड्रोलिक आर्म लगी होती है, जो पत्थरों पर एक ही साथ 300 किलो तक का पावर डालती है, जिससे वह पत्थर सेकंडों में चकनाचूर हो जाता है।
यह मशीन पत्थर तोड़ने वाली किसी भी मशीन से पंद्रह गुना अधिक शक्तिशाली होती है, जो बड़े से बड़े पत्थर को भी तोड़ने के लिए काफी होती है। दुनिया की सबसे पावरफुल मशीन जो पलक झपकते ही कठोर से कठोर चट्टान को चकनाचूर कर देती हैं। फीड पुशर। दोस्तों, इस रोबोटिक मशीन का काम देखकर आप हैरान रह जाएंगे। दरअसल इस मशीन का इस्तेमाल चारे को किनारा करने के लिए किया जाता है। अक्सर पशु चारा खाते समय चारे को इधर उधर फैला देती है, जिससे उसका मुंह चारे तक नहीं पहुंच पाता है, तो इसी काम के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है इस फीड पुशर मशीन को। यह मशीन पशुओं को डिस्टर्ब किए बिना बड़े ही आसानी से चारे को उसके मुंह के करीब कर देती है, जिससे पशु उसे बड़े बही आसानी से खा पाते हैं। सिलेज स्प्रीडर। दोस्तों, यह मशीन बेहद ही एडवांस है, वैसा इसलिए क्योंकि इसने पशुओं के लिए चारे को काटने और से मिक्स करने जैसे कामों को हमारे किसान भाइयों के लिए बेहद ही आसान कर दिया है। जैसे ही इस मशीन को चारे के ढेर से होकर गुजारा जाता है, तब यह मशीन काफी तेज गति से चारे को मिक्स करते जाती है और फिर उसे एक लेवल में कर देती है, ताकि अधिक से अधिक चारे को काफी लंबे समय तक सुरक्षित रखा जाए। इस रोबोटिक मशीन का काम देखकर आप हैरान रह जाएंगे। दरअसल इस मशीन का इस्तेमाल चारे को किनारा करने के लिए किया जाता है। अक्सर पशु चारा खाते समय चारे को इधर-उधर फैला देते हैं, जिससे उसका मुंह चारे तक नहीं पहुंच पाता है। संगीत सके जापान एजे 511 इस मशीन को खेतों में काम करता देख ऐसा प्रतीत होता है जैसे मानो खेतों में कोई बड़ी रेजर मशीन चलाई जा रही हो। यह मशीन खेतों में खरी धान के फसलों से धान को अलग करने का काम करती है। यह मशीन काफी तेज गति से धान के फसलों को काटती है और मिनटों के अंदर पूरा का पूरा खेत खाली कर देती है। और जब मशीन का टैंकर चावल से भर जाता है, तब यह मशीन बाहर खड़े दूसरे वाहन में पूरा चावल डाल देती है। वुड कटिंग ट्रिमर। इस क्रांतिकारी मशीन का इस्तेमाल पेड़ों से निकले अनवांटेड टहनियों को काटने के लिए किया जाता है। आप इस मशीन की ताकत का अंदाजा इसके काम को देखकर बड़े ही आसानी से लगा सकते हैं। इस मशीन के अगले हिस्से को किसी भी टहनियों के पास ले जाकर जैसे ही ट्रिगर दबाया जाता है, तब यह मशीन चंद सेकंडों के अंदर उस टहनी को काट गिराती है। और अगर लकड़ी ऊपर हो और वहां तक आपका हाथ नहीं पहुंच पा रहा है, तब इसके स्टिक की मदद से बड़े ही आसानी से उस लकड़ी को भी काटा जा सकता है। इस मशीन की मदद से आप लगभग दो इंच तक की मोटी लकड़ी को बड़ी ही आसानी से काट सकते हैं। इस क्रांतिकारी मशीन का इस्तेमाल पैरों से निकले अनवांटेड टहनियों को काटने के लिए किया जाता है। आप इस मशीन की ताकत का अंदाजा इसके काम को देखकर बड़े ही आसानी से लगा सकते हैं। दी लेडी बर्ड। दोस्तों, इस रोबोटिक मशीन के काम को देखकर आज हर कोई हैरान है, क्योंकि कृषि का यह एक ऐसा अद्भुत मशीन है जिसने कृषि क्षेत्र में क्रांति ला दी है और यह खुद बखुदा जैसे मिट्टी की गुणवत्ता की जानकारी, फसल में अगर कहीं कीट लग गया हो उसकी जानकारी, आपको कब पानी और खाद वगैरह देना है, यह सब कुछ यह रोबोट ही आपको बताएगा, जिससे जाहिर सी बात है कि पैदावार काफी अच्छी होगी। इस रोबोटिक मशीन के काम को देखकर आज हर कोई हैरान है, क्योंकि कृषि का यह एक ऐसा अद्भुत मशीन है जिसने कृषि क्षेत्र में क्रांति ला दी है। यह मशीन सौर ऊर्जा से चलेगा। दोस्तों, यह तो आप जानते ही होंगे कि केले का पेड़ एकमात्र ऐसा पौधा होता है जो एक बार फल देने के बाद दोबारा हमारे किसी काम का नहीं रहता है। तो इन्हीं पौधों के जड़ से नामो निशान मिटाने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। इस मशीन के पीछे एक बड़ा सा ब्लेड लगा होता है जो बड़े ही आसानी से केले के पौधों को छोटे छोटे टुकड़ों में काटते जाती है। ए मैक फ्रंटरेक्स। दोस्तों, इस मशीन के काम को देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि इसका इस्तेमाल खेत में बिखरे चारे को समेटने के लिए किया जाता है, लेकिन इस मशीन का काम यहीं तक नहीं सिमट जाता। इस मशीन में दो सिस्टम अटैच किए गए होते हैं। एक तो आगे वाला सिस्टम जो जमीन पर फैले चारे को काफी तेजी से समेटकर एक लाइन में करते जाती है और वहीं पिछला सिस्टम इन चारे को लपेटकर उनका एक बंडल बनाकर जमीन पर गिराते जाती है। यानी कि इस मशीन के इस्तेमाल से चारे को समेटने और उसका गोला बंडल बनाने का काम दोनों एक ही साथ हो जाता है। ओक्सबो। दोस्तों, बहुत से किसान अपने पशुओं के लिए हरे चारे की खेती करते हैं, तो इन्हीं चारे को काफी बड़े पैमाने पर काटने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस मशीन के तीन बड़े बड़े ब्लेड सॉ हैं जो काफी तेज गति से घास को काटते हुए उसे एक साइड में जमा करते जाती है। राइस रिपर बाइंडर। दोस्तों, यह तो आप जानते ही होंगे कि चावल की खेती करना जितना मुश्किल काम होता है उतना ही मुश्किल काम होता है उसकी हार्वेस्टिंग करना, मगर यह छोटी सी मशीन इस काम को मानो चुटकियों में में निपटा देती है। यह मशीन न केवल चावल को ही काटती है बल्कि उसका बंडल भी बनाकर एक साइड में गिराते जाती है। इसकी सबसे कमाल की बात तो यह है कि यह छोटा तो होता ही है, साथ ही साथ यह स्वचालित भी होती है। यानी कि अगर आप इसे खेतों में ऑन करके छोड़ भी देंगे तब भी यह मशीन खुद बखुदा फसलों की कटाई करते रहेगी। एग्रोबोट यह एक बेहद ही एडवांस रोबोटिक मशीन है और इसका इस्तेमाल खेतों से एस्ट्राबेरी को तोड़ने के लिए किया जाता है। यह तो हम सभी जानते हैं कि एस्ट्राबेरी एक ऐसा फल होता है जिसे पैरों से एक एक करके चुन चुन कर तोड़ना पड़ता है। तो ऐसे में यदि इस काम को मजदूरों द्वारा किया जाता तो इसमें काफी ज्यादा समय और मेहनत लगती, लेकिन वहीं पर यह रोबोटिक मशीन इस काम को चंद मिनटों में निपटा देती है।
इस मशीन में 24 रोबोटिक आर्म लगी होती है, जो सबसे पहले तो बेरी को स्कैन करती है और जो तैयार बेरी होता है केवल उसे ही तोड़ लाती है और उसे कंटेनर में स्टोर करते जाती है। रॉक पकर, इस मशीन का इस्तेमाल खेतों से पत्थर के टुकड़े को अलग करने के लिए किया जाता है। ऐसे तो खेतों से पत्थर अलग करने की कई सारे तरीके मौजूद हैं, लेकिन यह मशीन न सबसे थोड़ा सा यूनिक है। इस मशीन के आगे चिमटे नुमा एक भुजा लगी होती है जो एक एक पत्थर को जमीन से उठाती है और उसे पीछे की तरफ फेंकते जाती है और इस तरीके से काफी तेज गति से से खेतों से पत्थर को हटा लिया जाता है। टीएन प्रोफी, इस मशीन का इस्तेमाल खेतों में फसल बोने से पहले मिट्टी की जुताई करने के लिए किया जाता है। यह तो आप जानते ही होंगे कि फसल बोने से पहले सबसे पहले तो हल से खेतों की जुताई की जाती है और फिर उसे समतल करने के लिए दूसरी मशीन का इस्तेमाल करना पड़ता है। जो देखा जाए जाए तो कहीं ना कहीं टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, मगर वहीं पर यह मशीन यह दोनों काम एक ही समय में निपटा देती है। इस मशीन में जुताई करने के लिए हल तो लगा ही होता है, साथ ही साथ मिट्टी को समतल करने के लिए पीछे नुकीलादार उपकरण भी लगा होता है, जो बड़े ही आसानी से मिट्टी की जुताई और फिर उसे समतल करने का काम करते जाती है। इस मशीन का इस्तेमाल खेतों में फसल बोने से पहले मिट्टी की जुताई करने के लिए किया जाता है। यह है कैबेज हार्वेस्टर। इस एडवांस मशीन का इस्तेमाल पत्ता गोभी तोड़ने के लिए किया जाता है। इस मशीन में आगे की तरफ रोलिंग ब्लेड लगी होती है, जो कि पत्ता गोभी को काटकर अंदर की तरफ भेजती जाती है। आगे कन्वेयर बेल्ट पर और भी कई प्रकार की मशीनें लगी होती हैं, जिनके द्वारा ऑटोमेटिक इन पत्ता गोभी के वेस्ट पत्ते उतार दिए जाते हैं। आगे इन पत्ता गोभियों को एक वर्कर द्वारा मैन्युअली भी चेक किया जाता है, ताकि हर एक गोभियों को अच्छी तरह से क्लीन किया जा सके। फिर लास्ट में गोभियों को पास ही चल रहे एक ट्रक के कंटेनर में लौट कर दिया जाता है। यह है मोटी, यह पंपकिन सीड्स harvesting machine है, जो कि काफी स्मार्ट तरीके से पंपकिन के सीड्स को सेपरेट करने का काम करती है। इसमें एक कांटेदार रोलर लगा होता है, जो कि जमीन पर पड़े पंपकिन्स को उठाकर उन्हें आगे की प्रोसेस के लिए भेजता है। इस रोलर में बहुत सारे स्क्रू लगे होते हैं, जो कि पंपकिन्स में घुस जाते हैं। फिर इन सब के बाद फाइनली शुरू होता है पंपकिन्स को क्रश करने का काम। यहाँ एक क्रशर लगा होता है, जो कि पंपकिन्स को उनके सीड से सेपरेट करता जाता है और पंपकिन के बचे हुए वेस्ट को पीछे जमीन पर बिखेर जाता है। जब पंपकिन के सीड से टैंक फुल हो जाता है तो इसे एक बड़े कंटेनर में लौट कर दिया जाता है। यह है टोमेटो हार्वेस्टर। इस मशीन को चलाया जाता है टोमेटो के फील्ड्स में, जहां यह मशीन टमाटर के पूरे के पूरे पौधे को ही काटकर एक कन्वेयर के थ्रू अपने अंदर लेती जाती है। यहां अंदर लगी कुछ एडवांस machines के जरिए टमाटर को उनके पौधों से अलग कर दिया जाता है।
आप देख सकते हैं कि कितनी सफाई से यह मशीन टमाटर को पौधों से अलग करती जा रही है। टमाटर को अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद यह मशीन कन्वेयर बेल्ट के थ्रू इन्हें साइड में चल रहे ट्रक के कंटेनर में लोड करती जाती है। यह मशीन इतनी फास्ट है कि यह कुछ ही घंटों में कई टन टोमेटो हार्वेस्ट कर सकती है। यह है राइस हार्वेस्टिंग। यह मशीन छोटे किसानों के लिए बनाई गई है, जिनके खेत काफी छोटे होते हैं। जो किसान बड़ी मशीन अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए यह मशीन काफी फायदेमंद साबित हो रही है। यह एक इलेक्ट्रिक मशीन है जिसे बैटरी की मदद से चलाया जाता है। इसमें सिर्फ एक मोटर लगी होती है जो कि अपनी पावर को एक वायर के जरिए इसके हैंडल में ट्रांसमिट करती है, जिससे कि इसका कटर वर्क करता है। इसे चलाना बहुत ही आसान है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। यह है ग्रेप हार्वेस्टर। इस एडवांस मशीन को बनाया गया है ग्रेप हार्वेस्टिंग के लिए। इस मशीन का मैकेनिज्म इसके सेंटर में लगा होता है। इस मशीन को ग्रेप के पौधों के ठीक ऊपर से चलाया जाता है। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि कितनी सफाई से यह मशीन ग्रेप हार्वेस्टिंग का काम करती है, वह भी इसके पौधों को बिना नुकसान पहुंचाए। ग्रेप हार्वेस्टिंग के दौरान ग्रेप के साथ-साथ कुछ पत्तियां भी आ जाती हैं, जिन्हें यह मशीन क्लीन करके ग्रेप को एक कंटेनर में इकट्ठा करती जाती है और कंटेनर के फुल होने के बाद इन्हें किसी अन्य टैंक में अनलोड कर दिया जाता है। दोस्तों, आपको इनमें से कौन सी मशीन ज्यादा इंटरेस्टिंग लगी, अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।